हलो प्रेंट्स मैं कवीता आपका स्वागत करती हूँ कवीता जिन्दोरी जाइका में आप सभी को दिपाउली की बहुत बहुत शुब काम नहीं आज मैं बना रही हूँ गूजिया हमारी यहां 4-5 तरह की गूजिया बनाई जाती है आज मैं आपके साथ तिल्ली की गूजिय की रेसिपी शेयर कर रहे हूँ इसे बनाने के लिए मैंने यहां पर लिया है 200 ग्राम तिली देखिए गुड लिया है 100 ग्राम एक कटोरी मैधा और घी आईए इसे बनाना शुरू करते हैं मैधा लेंगे इसमें मोयन के लिए एक चम्मज घी डालेंगे आप घी की जगह ते तेखी को मैदे में मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर आटे के डो की तरह तैयार कर लेंगे देखिये यह तैयार हो चुका है अब हम एक कपडा लेंगे उससे हलका से गीला कर लेंगे और उसमें मैदा लपेट कर इसे ढखकर रख देंगे मैदा सेट हो रहा है जब तक हम फिलिंग तयार कर लेते हैं गर्म कड़ाई में तिल्ली डाल लेंगे तिल को हमें 3-4 मिनिट तक सेखना है तिल सिख चुकी है गेस का फ्लेम आफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे तिल के ठंडा होने पर इसे हम हलका दरदरा पीस लेंगे यह देखिए हमने तिल को हलका दरदरा पीस लिया है अब हम इसमें गुड मिलाएंगे गुड हम हातों की सहायता से मिलाएंगे गुड़ हमने मिक्स कर लिया है गुजिया की फिलिंग तयार हो गई है मैदे से हम छोटे साइच के लोए बना लेते हैं यह देखिए इस तरह से लोए पर इस तरह से मैदा लगाएंगे और इसे पूरी के आकार इतना बेलेंगे पपड़ी बन चुकी है देखिए अब हम गुजिया बनाने का मोड लेंगे और इसे इस तरह से रख देंगे अब इसमें फिलिंग भरेंगे इस तरह से इस तरह से पलट कर बन करेंगे देखिए साइट से एक्ष्टर आटा इस तरह से निकाल देंगे देखिए इसे हम इस तरह से खोलेंगे और इस तरह से निकाल लेंगे इसी तरह से हम सारी बुजिया बना लेते हैं देखिए, हमने गुजिया बना लिई है, अब हम इने गी में डिप फ्राय कर लेंगे, गर्म कडाई में गी डालेंगे, गुजिया को हलका गोल्डर होने तक हमें डिप फ्राय करना है, अब हम इने पलट लेंगे, इन्हें निकाल लेंगे आपको मेरी तिल की कुजिया की रेसिपी पसंद आई हो तेसे लाइक कीजिए और वीस्तर की रेसिपीज देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हापी दिपावली